नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज के इस video में हम यूपीटीईटी गणित फुल कोर्स का Part 5 लेकर आए हैं। इससे पहले हम 4 पार्ट गणित फुल कोर्स के अपलोड कर चुके हैं, जिसमें हमने संख्याओं को कवर किया है और उनसे संबंधित जो प्रश्न हैं उनको कवर किया है और भिन्नों का लासा व मासा, संख्याओं का लासा व मासा, इन सभी को 4 वीडियो में कवर किया हुआ है। अब दोस्तों ये पांचवा वीडियो है, यहाँ पर हम भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा भाग, इन भिन्नों का लासा व मासा हम पहले आपको पढ़ा चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो उसको जरूर देख लीजिए। तो भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा भाग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे संबंधित जितना भी कॉन्सेप्ट है वो सभी कुछ क्लियर करेंगे और इनसे संबंधित जो प्रश्न है मैं कॉन्सेप्ट के साथ-साथ आपको बताता चलूंगा और लास्ट में आपके लिए एक विशेष प्रश्न दूंगा जिसका उत्तर आपको नीचे कमेंट में हमें बताना होगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करके घंटे का निशान जरूर दबा लें ताकि ऐसे ही वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। शुरू करते हैं आज का वीडियो। भिन्न के बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि भिन्न आखिर होता क्या है। भिन्न ऐसी होती है जो P बाय Q के फॉर्मेट में लिखी हो, लेकिन यहाँ पर Q वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ये चीज़ आपका देखना जरूरी है, ठीक है। तो ये जो P बाय Q के फॉर्म में लिखा होता है यही आपका क्या होता है, भिन्न होता है। क्लियर हो गई बात। तो भिन्न पता चल गई, भिन्न कैसी होती। अब बात कर लेते हैं साधारण भिन्न की। साधारण भिन्न कैसा होता है ये भी आपको समझना जरूरी है। तो साधारण भिन्न जैसा मैंने अभी आपको बताया P बाई Q के फॉर्मेट में होती है और Q जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। जैसे हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले सकते हैं वन बाय टू, ठीक है। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं टू बाय थ्री, एग्जाम्पल हम ले सकते हैं सत्रह बटे बीस। ये सब क्या है, ये सब भिन्न है। क्लियर हो गई बात, कोई डाउट तो नहीं। चलिए अब ये साधारण भिन्न तो पता हो गई। अब बात कर लेते हैं संयुक्त भिन्न की। संयुक्त भिन्न कैसा होता है? संयुक्त भिन्न आपने देखा होगा इस फॉर्मेट में दिया होता है, एक सही दो बट्टे तीन, ये होती है संयुक्त भिन्न। और कैसी हो सकती है, तीन सही पाँच बटे आठ। क्लियर। अब यहाँ पर यह भी प्रश्न आता है कि जब भी संयुक्त भिन्न का क्वेश्चन आता है तो आप उसको संयुक्त भिन्न में ही सॉल्व नहीं कर सकते, तो संयुक्त भिन्न को हमें साधारण भिन्न में बदलना होता है। तो संयुक्त भिन्न को साधारण भिन्न में कैसे बदलेंगे? ये जो आपका तीन है, तीन का गुणा हम एक में करते हैं, तीन एकम तीन, और ये जो दो है, दो को हम जोड़ लेते हैं, यानी तीन एकम तीन, तीन में दो जब जोड़ेंगे हो जाएगा पाँच। तो यहाँ पर हमने ऊपर लिख दिया पाँच और नीचे जो आपका तीन है वो सेम टू सेम रहेगा। क्लियर हो गई बात। ये तो आप समझ गए संयुक्त भिन्न को साधारण भिन्न में बदलना। एक ऐसा बच्चा जिसको कुछ भी नहीं आता वो भी इतनी आसान तरीके से सीख सकता है।
इसको अगर हम, ये संयुक्त भिन्न है, इसको भी हम साधारण भिन्न में बदलेंगे तो कैसे बदलेंगे? सबसे पहले ये आठ है, आठ का इस तीन में गुणा करेंगे, आठ तिया होता है चौबीस, ठीक है, आठ तिया होता है चौबीस, और चौबीस में जब हम पाँच जोड़ेंगे, ये रहा चौबीस, चौबीस में जब हम पाँच जोड़ेंगे तो कितना आएगा? चौबीस में जब हम पाँच जोड़ेंगे आएगा उनतीस, तो ये क्या हो गया? उनतीस बटे आठ। क्लियर हो गई बात। अब संयुक्त भिन्न को साधारण भिन्न में कैसे बदलना है ये भी आप लगभग सीख गए होंगे। देखिए जब आगे अभी संयुक्त भिन्न के सवाल आएंगे कि संयुक्त भिन्न का जोड़ना हुआ घटाना हुआ, तो उसको पहले साधारण भिन्न में चेंज करेंगे, उसके बाद उसका जोड़ना घटाना गुणा भाग जो भी करना होगा उसके बाद करेंगे। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। चलिए अब अगला देख लेते हैं, ये है दशमलव भिन्न। देखिए ये सब भिन्न हम आपको पहले भी एक छोटा सा इंट्रो दे चुके हैं पिछले वीडियोस में, लेकिन यहाँ पर फिर से हम बता रहे हैं दशमलव भिन्न कैसी होती है। ऐसी भिन्न जिसका हर दस हो या फिर दस का गुणज हो। गुणज का मतलब है कि दस या सौ या एक हजार, ऐसी भिन्न क्या कहलाती हैं? दशमलव भिन्न कहलाती हैं। जैसे चार बटे एक हजार, ठीक, ऐसे करके जब हम इसको दो बटे दस को सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा, यहाँ पर एक जीरो है तो यहाँ पर ऊपर एक संख्या के बाद दशमलव लग जाता है। तो ये आपका देखिए क्या हो गया, दो बटे दस को हमने पॉइंट टू में चेंज कर दिया। अब तीन बटे सौ को इसको भी पॉइंट में चेंज कर सकते हैं, पॉइंट जीरो थ्री, यहाँ पर दो जीरो लगे हैं तो ऊपर जब हम इसको चेंज करेंगे तो दो अंकों के बाद दशमलव लगना है, तो एक और दो। देखिए यहाँ पर केवल तीन था तो हमें जीरो अपने आप से बढ़ाना पड़ा क्योंकि हमें दो संख्याओं के बाद लगाना है। उसी तरह यहाँ पर देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पर तीन जीरो है तो ऊपर हमारे पास केवल एक संख्या है तो हमें दो जीरो बढ़ाने पड़ेंगे तभी तो यहाँ पर तीन संख्याएं हो पाएंगी। ये चीज़ क्लियर हो गई। यानी आपने देखा भिन्न से क्या हो गया, ये दशमलव के फॉर्म में चेंज हो गया। तो जो दशमलव के फॉर्म में चेंज हो जाते हैं वो दशमलव भिन्न कहलाते हैं। यहाँ पर ये चीज़ भी आपको क्लियर होनी चाहिए। कभी-कभी सीधा आपको प्रश्न में दे देगा कि ये रहा सोलह बटे एक हजार, ये कैसी भिन्न है, तो ये आपको बताना पड़ेगा ये दशमलव भिन्न है। ठीक है, आपके सामने चार ऑप्शन दे देंगे, साधारण भिन्न, संयुक्त भिन्न, दशमलव भिन्न, उचित भिन्न। तो आपको क्या बताना होगा, ये दशमलव भिन्न है। क्लियर हो गई बात। चलिए अब यहाँ पर बात कर लेते हैं उचित भिन्न और अनुचित भिन्न की। उचित भिन्न की पहले बात कर लेते हैं। हमने आपको बताया था कि उचित कब होता है, जब बड़ा क्या हो, नीचे हो, और छोटा क्या हो, ऊपर हो। यानी अगर ऊपर दो रख दें और नीचे पाँच रख दें तब ये क्या हो जाएगी, ये उचित भिन्न हो जाएगी। यानी दो बटे पाँच अगर हम कर दें तो ये उचित भिन्न होगी। ठीक है, अगर इसी का जस्ट अपोजिट कर दें यानी पाँच बटे दो कर दें तो ये क्या होगी, ये हो जाएगी अनुचित भिन्न। ठीक है, क्योंकि अगर बड़ा ऊपर चढ़ जाएगा और छोटा नीचे दब जाएगा तो ये अनुचित होगा।
और अगर छोटा ऊपर होगा बड़ा नीचे होगा तो ये हो जाएगा उचित। ठीक है, दोनों में डिफरेंस तो समझ गए होंगे, कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि ऊपर जो हो वो छोटा होना चाहिए। ठीक है, ये चीज़ तो क्लियर हो गया आपको। ऐसे भी आपको समझ में आ गया होगा कि अगर कोई बच्चा है, दो बच्चे हैं, जो बड़ा बच्चा है उसको नीचे रखेंगे और बड़े बच्चे के कंधे पर छोटा बच्चा बैठ सकता है तो वो उचित होगा। ठीक है, लेकिन अगर सोचो कि बड़ा बच्चा छोटे बच्चे के कंधे पर बैठ जाए तो ये आपका अनुचित होगा। तो हम कह सकते हैं ये कैसी भिन्न है, ये अनुचित भिन्न है, और ये आपकी दो बटे पाँच वाली ये उचित भिन्न है। क्लियर हो गई बात, उचित और अनुचित दोनों में आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे देख लेते हैं, आगे क्या यहाँ पर दे रखा है। आगे भिन्नों का जोड़, भिन्नों का जोड़ यानी जब हर बराबर हो। कैसे कंडीशन आती है कि जब हर बराबर, जैसे हम ले लेते हैं आठ बटे नौ प्लस पाँच बटे नौ, यहाँ पर आप देख रहे हैं हर कहाँ है, ये हर नीचे वाला है, इन दोनों में हर क्या है, बराबर है। तो जब हर बराबर होगा तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल ऊपर की जो संख्याएँ हैं इनको आप जोड़ लीजिए। आठ प्लस पाँच बटे नौ, आठ पाँच होता है तेरह, तेरह बटे नौ। ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से निकला। जब भिन्नों का जोड़ करना है और उसमें हर अगर बराबर है तो बड़ी आसानी से निकल सकता है। अब इसी तरह अगर हम दूसरा एग्जाम्पल देख लें, दूसरा एग्जाम्पल हम लोग संयुक्त भिन्न कर लेते हैं। पाँच सही चार बटे तीन, छः सही दो बटे तीन प्लस तीन सही चार बटे तीन। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हर देखिए सब में बराबर है, लेकिन यहाँ पर हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हमें इसको साधारण भिन्न में चेंज करना होगा। साधारण भिन्न में कैसे चेंज, तीन का पाँच में गुणा करेंगे, तीन पचे पंद्रह, और पंद्रह में चार को जोड़ेंगे, पंद्रह चार हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस बटे तीन। क्लियर। प्लस ये तीन है, ये छः है, तीन और छः का करेंगे गुणा, तीन छः अट्ठारह, अट्ठारह और दो को जोड़ देंगे हो जाएगा बीस, तो बीस बटे तीन। ठीक, प्लस का फिर से निशान लगाएंगे, तीन का गुणा तीन में करेंगे, तीन तिया नौ, नौ और चार तेरह, तेरह बटे तीन। अब यहाँ पर क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ जितनी अंश में संख्याएं लिखी होती हैं इन सभी को जोड़ना होता है। ठीक है, जोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर हर इनके बराबर है, तो उन्नीस और बीस और तेरह इन सभी को अगर आप जोड़ दें तो आपका उत्तर आ जाएगा। उन्नीस और बीस होता है उनतालीस, उनतालीस और तेरह होता है बावन। तो यहाँ पर क्या उत्तर आ गया, बावन बटे तीन। आप बताइए, यहाँ पर कोई भी डाउट हो तो बताइए हमें। भिन्नों का जोड़ हम इस तरह करते हैं जब हर बराबर होते हैं।
पहले प्रश्न में भी देखिए ये आपका नौ, इसमें भी नौ, दोनों में हर बराबर है। इसमें देखिए दूसरे प्रश्न में तीन यहाँ है, तीन यहाँ भी हर में है और तीन यहाँ भी हर में है, यानी दूसरे प्रश्न में भी हर बराबर। जब हर बराबर हो तो क्या करना होता है, सिर्फ अंश की संख्याओं को जोड़ लीजिए और नीचे वही जो हर में संख्या लिखी होती वही लिख दीजिए, आपका उत्तर आ गया। क्लियर। आगे देखते हैं, आगे लिखा हुआ है भिन्नों का जोड़ जब हर बराबर ना हो। जब हर बराबर नहीं होंगे तब कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे सात बटे नौ दिखा है और पाँच बटे सात लिखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों में हर अलग अलग, यहाँ नौ है यहाँ सात है। तो नौ और सात का हमें क्या लेना होगा, हमें लेना होगा लासा। तो नौ और सात का जब हमने लासा लिया, आप लासा लेकर देख सकते हैं, नौ और सात का जो लासा आएगा वो आएगा तिरसठ। यहाँ पर हम आपको बार बार बताएंगे नहीं, ठीक है, कि नौ और सात का लासा लेकर हम आपको दिखाएं। लासा और मासा हम पहले आपको पढ़ा चुके हैं, इसीलिए आप अपने मन से नौ और सात का लासा निकाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसके आगे कैसे सॉल्व करना है, ये आपका लासा आ गया तिरसठ, ठीक है। अब नौ का आप पहाड़ा पढ़िए किसमें, तिरसठ में। नौ सत्ते तिरसठ होता है। नौ का जब हम सात में गुणा करते हैं तब तिरसठ आता है। जब हमें ये पता चल गया कि कितने गुणा करने पर तिरसठ आ रहा है, नौ का जब हम सात में गुणा कर, ये जो नौ है इसमें हम सात का गुणा करने पर तिरसठ आ रहा है, ठीक है। तो ये जो सात आया है इसी सात में ये अंश वाली संख्या का भी गुणा करेंगे, तो ये सात गुणे सात कितना होगा, उनचास। क्लियर हो गई बात, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें पता चल गया कि यहाँ ऊपर हमें क्या रखना है, ऊपर हमें रखना है उनचास। तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, उनचास संख्या रख देंगे। तो हमने यहाँ पर लिख दिया उनचास। अब इस पाँच का क्या करेंगे, प्लस का निशान लगा देंगे, ठीक है। अब ये जो सात है, अब सात का कितना गुणा करें जो तिरसठ आ जाए, नौ से गुणा कर दें तो तिरसठ आ जाए, ठीक है। सात नौ ये तिरसठ होता है, नौ से गुणा करने पर तिरसठ आ रहा है। अब यहाँ पर ऊपर कितना है, पाँच, इसी पाँच का नौ में गुणा करेंगे तो पाँच नवा हो जाएगा पैंतालीस, ठीक है। पाँच नौ कितना होगा, पैंतालीस। तो इसके बाद हम ऊपर क्या लिख देंगे, उनचास प्लस पैंतालीस, ठीक है, उनचास प्लस पैंतालीस हो गया। अब ये पूरी लाइन इन दोनों के बीच में खींच दी, उनचास प्लस पैंतालीस बटे तिरसठ। अब उनचास और पैंतालीस कितना होता है वो आपको मालूम होगा, चौरानवे, चौरानवे बटे तिरसठ। क्लियर, यहाँ पर कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अब आगे देखते हैं प्रश्न संख्या दो कैसे करते हैं। प्रश्न संख्या दो, मान लीजिए कि तीन भिन्न दे रखी हैं, इसको हम हटा देते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए कैसे होगा।
मान लेते हैं दूसरा प्रश्न हम लिखते हैं पाँच बटे छः प्लस पंद्रह बटे आठ प्लस पच्चीस बटे बत्तीस। ठीक, यहाँ पर देखिए हर में क्या दे रखा है, छः आठ और बत्तीस, यहाँ पर हर बराबर नहीं है। ठीक है, तो हमें छः आठ और बत्तीस का क्या लेना होगा, इनका लेना होगा लासा। तो छः आठ और बत्तीस का लासा जब आप ले लेंगे तो वहां पर आएगा कितना, वहां आएगा छियानवे। ठीक है, छियानवे आएगा। छः आठ और बत्तीस का जब लासा लेंगे तब आएगा छियानवे। अब आपको फिर से वही करना है, छः में हम कितना गुणा कर दें जो छियानवे आए, छः में हम कितना गुणा कर दें, तो हम सोलह से जब गुणा करेंगे तब हमें छियानवे मिलेगा। छः का कितने गुणा कर दें जो छियानवे मिल जाए, तो सोलह छक्का छियानवे होता है। ठीक है, तो सोलह से अगर हम गुणा कर दें तो हमें छियानवे मिल जाएगा। तो इसी सोलह में ऊपर जो संख्या लिखी है पाँच, सोलह का पाँच से गुणा करेंगे। क्लियर हो गई बात। तो कितना हमें मिलेगा, सोलह पंचे होता है अस्सी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, अस्सी, फिर लगाएंगे प्लस का निशान। अब यहाँ पर ये आठ है, अब आठ का बताइए कितना गुणा करें जो छियानवे आ जाए। आठ का कितने से गुणा करें, हमें गुणा करना होगा बारह से। बारह अट्ठे छियानवे होता है ना, तभी तो छियानवे आया। आठ का जब हम बारह में गुणा करेंगे तब हमें छियानवे मिलेगा। तो हमें ये पता चल गया कितना गुणा कर रहे हैं, बारह से गुणा कर रहे हैं। तो बारह से गुणा करने, फिर ऊपर जो पंद्रह लिखा है उसमें गुणा कर दीजिए। पंद्रह गुणे बारह कितना आएगा, एक सौ अस्सी आएगा। तो हम क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी लिख दीजिए। अस्सी के बाद यहाँ लिख दिया एक सौ अस्सी, फिर से प्लस लगा दिया। ये बत्तीस है, बत्तीस का कितना गुणा करें जो छियानवे मिले, तो बत्तीस में हम जब तीन से गुणा कर रहे हैं तो हमें छियानवे मिल रहा है। तो ये पता चल गया कितने से गुणा कर रहे हैं, तीन से गुणा कर रहे हैं। तो ये जो पच्चीस है ऊपर, इसी तीन में पच्चीस का गुणा कर देंगे तो पच्चीस तिया कितना आएगा, पच्चीस तिया होगा पचहत्तर। क्लियर हो गई बात, कोई डाउट तो नहीं है। तो यहाँ पर हम फिर से पचहत्तर जोड़ देते हैं। तो यहाँ आ गया अस्सी प्लस एक सौ अस्सी प्लस पचहत्तर बटे छियानवे, तो इन तीनों को जोड़ दिया तो आ गया तीन सौ पैंतीस बटे छियानवे। ठीक है, कोई भी अगर आपको अभी भी डाउट है तो नीचे कमेंट में बता दीजिए कि भिन्नों का जोड़ हमें समझ में नहीं आया। भिन्नों का जोड़ आपके सामने इस तरह करना है। चलो अब आगे देखते हैं, भिन्नों का घटाना कर लेते हैं। जब हर बराबर हो, तो हर अगर बराबर हैं तो कैसे करना है, देखिए जैसे मान लेते हैं सात बटे सोलह माइनस तीन बटे सोलह दे रखा है। अब यहाँ पर हर बराबर है तो हर बराबर है तो कुछ नहीं करना, हर को वैसे ही लिख दीजिए सोलह, और जैसे जोड़ते हैं सीधा सीधा यहाँ पर भी आपको घटा देना, सात माइनस तीन बराबर चार बटे सोलह। अब अगर ये कट रहा है तो काट लीजिए, चार एक कम चार और चार चौको सोलह, एक बटे चार इसका उत्तर आ जाएगा। क्लियर हो गई बात, कोई भी डाउट हो तो बता दीजिए। भिन्नों का घटाना हम इस तरह करेंगे जब हर बराबर हो।
और भिन्नों का घटाना कैसे करेंगे जब हर बराबर ना हो, तब कैसे करेंगे? जैसे मान लेते हैं कोई भिन्न दे रखी है सोलह बटे अट्ठारह माइनस पाँच बटे छः, तो हमें क्या करना होगा यहाँ पर? यहाँ पर भी हमें वही करना होगा जो हमने जोड़ में किया है। हर और इसका हर, इन दोनों का लेना होगा आपको लासा। जो हर में संख्या लिखी है उसका ले लीजिए लासा। 18 और 6 का जो लासा आएगा वो आएगा 18। क्लियर हो गई बात। अब ये जो 18 है इसमें कितना गुणा करें कि ये वाला 18 आ जाए, तो अगर हम 18 में एक का गुणा करें तभी 18 आएगा। तो एक हमें संख्या मिल गई, एक का गुणा करना पड़ रहा है, तो इसी एक का गुणा हम अंश में करेंगे। अंश कितना है? 16 है, तो 16 एक कम कितना होता है बाबूजी? तो 16 एक कम 16 होता है। तो ये हमने यहाँ 16 लिख दिया और ये माइनस लगा दिया। अब ये 6 है, 6 का हम कितना गुणा करें जो 18 मिल जाए? 3 से गुणा करें, छत्रिक अट्ठारह, तीन से गुणा करें तभी हमें 18 मिल रहा है। तो 3 का गुणा हम इस 5 में कर देते हैं। 5 तिया कितना होता है? 15 होता है। तो हम क्या करें, 16 माइनस पंद्रह कर देते हैं तो आपका उत्तर आ जाएगा 16 माइनस पंद्रह बराबर एक बटे अट्ठारह। यानी अगर सोलह बटे अट्ठारह माइनस पाँच बटे छः को अगर हम सॉल्व कर रहे हैं तो हमें एक बटे अट्ठारह मिल रहा है। क्लियर हो गई बात। उम्मीद करता हूँ भिन्नों का घटाना, भिन्नों का जोड़ आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं भिन्नों का गुणा कैसे करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये आपका पहला क्वेश्चन है, आठ बटे बारह भिन्न ले लेते हैं गुणे पंद्रह बटे छः भिन्न ले लेते हैं, ठीक, ये हमने ले लिया। अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं अगर कुछ कटने पिटने वाला है तो उसको हम पहले काट लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम काटेंगे चार दूना आठ, ये हो जाएगा चार तिया बारह, तो दो बटे तीन यहाँ मिला गुणे का निशान। अब ये तीन से कट जाएगा, तीन पचे पंद्रह और तीन दूना छः, तो पाँच बटे दो ये आ गया आपका, ठीक है, पाँच बटे दो। अब यहाँ आप देख सकते हैं ये गुणा है बीच में, तो ये दो और ये दो कट जाएगा, तो उत्तर आपका कितना आएगा, पाँच बटे तीन। ये तो एक तरीके से हो गया सोल्यूशन का वीडियो, मतलब एक ऐसे सॉल्व कर दिया। अब अगर हम दूसरा क्वेश्चन देखें, जैसे दूसरा क्वेश्चन हमने ले लिया, इस बार हम थोड़ा अलग लेंगे, छः बटे सात गुणे पाँच बटे नौ, यहाँ पर कुछ भी कटने वाला नहीं है। अब इसको कैसे भिन्नों का गुणा करेंगे, कुछ नहीं करना होता है, सामने सामने को गुणा कर दे, छः पंचे तीस और सात नवा कितना होता है, तिरसठ, तो ये आपका आ गया उत्तर तीस बटे तिरसठ। अब यहाँ पर अगर कटने वाला है तो काट भी सकते हैं, जैसे ये तीन से कट जाएगा, तीन दहम तीस और ये हो जाएगा इक्कीस। क्लियर हो गई बात? तो यहाँ पर कितना उत्तर आ गया, दस बटे इक्कीस। देखिए गुणा करने के बाद, भाग देने के बाद, जोड़ने के बाद, घटाने के बाद अगर कुछ कट रहा है तो उसको काट जरूर लीजिए। अब देखिए एक और क्वेश्चन करके देखते हैं जो संयुक्त भिन्न का है। संयुक्त भिन्न में मान लेते हैं हम ले लेते हैं चार सही तीन बटे सात गुणे पाँच सही छः बटे तेरह। अब यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर भी कुछ नहीं करना होगा। पहले संयुक्त भिन्न को आप साधारण भिन्न में चेंज कर लीजिए। सात चौको अट्ठाईस और तीन इकतीस, इकतीस बटे सात गुणे तेरह और पाँच का गुणा करेंगे तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ और छः जोड़ देंगे तो हो जाएगा इकहत्तर बटे तेरह। अब यहाँ पर देखिए कुछ कटने वाला है, नहीं कटने वाला है, तो इकतीस और इकहत्तर का गुणा कर दीजिए, सात और तेरह का गुणा कर दीजिए। इकतीस और इकहत्तर का गुणा करेंगे तो आएगा लगभग बाईस सौ एक, और सात और तेरह का गुणा करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आप देख लीजिए, तेरह सात या इक्कीस दो सात इक्कम सात दो नौ, तो यहाँ पर ये आपका आ गया बाईस सौ एक बटे इक्यानवे। क्लियर हो गई बात। तो आपने ये देखा यहाँ पर गुणा कैसे कर रहा है, सीधा सीधा आपको ऊपर ऊपर का अंश अंश का गुणा कर देना है, हर हर का गुणा कर देना है। आगे देखते हैं भिन्नों का भाग हम कैसे करेंगे। मान लेते हैं हम कोई भिन्न ले लेते हैं चार बटे सात डिवाइड बाय पाँच बटे छः। क्लियर हो गई बात। अब क्या होता है, भिन्न का भाग देना थोड़ा कठिन होता है, तो हम क्या करते हैं, इस भाग को हम किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं, गुणा में। तो चार बटे सात गुणे, अब हमने भाग को गुणे में कन्वर्ट किया है तो आगे कुछ चेंज भी करना होगा, तो ये जो पाँच बटे छः इसको हम पलट लेते हैं, छः बटे पाँच कर लेते हैं। क्लियर हो गई बात। यही नियम है, इसको समझ लीजिए। ये जो भाग का निशान है इसको हमने गुणे में कन्वर्ट किया तो जो बाद वाली भिन्न होगी वो पलट जाएगी, अंश का हर में हो जाएगा, हर का अंश में हो जाएगा। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, चार का छः में गुणा कर लीजिए चौबीस, सात का पाँच में गुणा कर लीजिए पैंतीस। क्लियर हो गई बात। कोई डाउट हो तो बताइए हमें, ठीक है। तो इस तरह आपने देखा भिन्नों का हमने भाग कर लिया। एक और क्वेश्चन लेकर देखते हैं, जैसे नौ बटे आठ डिवाइड बाय तेरह बटे चार, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, इस भाग के निशान को मल्टीप्लाई में चेंज कर दिया तो बाद वाली भिन्न क्या हो जाएगी, ये पलट जाएगी, चार बटे तेरह हो जाएगी। तो अब यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं कुछ कटने लायक भी है तो उसको हम काट भी लेते हैं। क्या काटेंगे, चार एक कम चार, चार दूना आठ, तो ये हो गया नौ बटे, और ये दो है, ये तेरह है, तेरह दूना हो जाएगा छब्बीस। तो यहाँ पर इसका उत्तर कितना आ गया, नौ बटे छब्बीस। उम्मीद करता हूँ कि भिन्नों का भाग भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ओके, चलिए अब एक दूसरा टॉपिक ये देख लेते हैं, पुनरावृत्त दशमलव भिन्न।
ये क्या होती है? ऐसी भिन्न जिसमें दशमलव के बाद एक या अधिक अंकों की पुनरावृत्ति होती है, ऐसी भिन्नें क्या कहलाती हैं? पुनरावृत्त दशमलव भिन्न, यानी कोई संख्या होगी दशमलव के बाद बार बार रिपीट होती है। जैसे हम यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लेते हैं जीरो पॉइंट पाँच के ऊपर लगा है बार, ये जो बार लगा है इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये जो पांच संख्या है ये बार बार रिपीट हो रही है। जैसे यहाँ पर हम इसको कैसे लिखते हैं, जीरो दशमलव पाँच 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 पाँच, ये रिपीट होती जा रही है, ये अनंत तक बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे जीरो दशमलव दो तीन, अब दो तीन के ऊपर लगा हुआ है तो यहाँ पर इसको कैसे लिखेंगे, जीरो दशमलव दो तीन दो तीन दो तीन, ऐसे करके ये बढ़ती चली जाएगी। अब किसी किसी में ऐसा होता है कि केवल दो संख्याएं तो लिखी हैं लेकिन वहां पर केवल एक के ऊपर लगा हुआ है बार, तो यहाँ पर कैसे होगा, जीरो दशमलव पाँच एक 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 एक, और ये अनंत काल तक एक एक बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। जितनी कंडीशन होती है यहाँ पर आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है। किसी किसी में यह भी हो सकता है कि जीरो दशमलव एक पाँच सात लिखा हो, यहाँ पर दो के ऊपर लगा हो, तो यहाँ पर क्या होगा, जीरो दशमलव एक पाँच सात पाँच सात पाँच सात, यानी जितने के ऊपर बार लगा होगा वही संख्या बार बार रिपीट होती है। तो ये होता है पुनरावृत्त दशमलव भिन्न। अब यहाँ पर इनको साधारण भिन्न में बदलने का क्वेश्चन आता है कि जैसे आपको जीरो दशमलव पाँच दे रखा है, अब इसको आपको भिन्न में बदलना होगा, ठीक है। तो इसको भिन्न में कैसे बदलेंगे, यानी साधारण भिन्न में कैसे बदलेंगे, वो यहाँ पर हम सीखेंगे। तो देखिए, जैसे मान लेते हैं कि जीरो दशमलव पाँच के ऊपर बार लगा हुआ है, पॉइंट फाइव और फाइव के ऊपर लगा हुआ है बार, तो कैसे करेंगे, जिसके ऊपर बार लगा हुआ है उसको लिख लेंगे ऊपर, पाँच लिख लिया, बटे लगाया, और एक संख्या के ऊपर बार लगा हुआ है, यहाँ पर दिख रहा है एक केवल अंक है उसके ऊपर बार लगा हुआ है, तो जितने अंक के ऊपर बार लगा हुआ है, यानी एक अंक के ऊपर बार लगा हुआ है, तो नीचे हम एक बार नौ लिख देंगे। क्लियर हो गई बात, कोई डाउट तो नहीं है। समझ लेते हैं अगले और एग्जाम्पल में समझते हैं। जैसे मान लीजिए लिखा हुआ है zero point two three, two three के ऊपर बार लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, बार दशमलव सब हटा देंगे, सीधा लिखेंगे तेईस, ठीक, बटे, अब यहाँ पर कितने अंकों के कितने अंकों के ऊपर बार लगा हुआ है, एक और दो, दो अंकों के ऊपर बार लगा हुआ है, तो हम यहाँ पर दो बार नौ को लिख देंगे।
देखिए ये करना सीख लीजिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न आपके यूपी टेट या फिर शिक्षक भर्ती परीक्षा में आ सकता है। तो ये हो गया तेईस बटे निन्यानवे। ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया कि दशमलव के बाद जितने भी अंक लगे हुए हैं सबके ऊपर लगा हुआ है बार, और उस बार को हटाया, दशमलव के हटाया, संख्या लिखी, संख्या के नीचे जितने अंकों के ऊपर बार लगा था उतने अंक नौ के लिख दिए। क्लियर हो गई बात। अब दोस्तों यहाँ पर एक और देखिए किस तरह का प्रश्न आ सकते हैं। जीरो दशमलव दो एक लिखा हुआ है, मान चलो कि केवल एक के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे कि सब दशमलव बार भूल जाएंगे, लिखेंगे इक्कीस, ठीक, लगाएंगे माइनस का निशान, और जिसके ऊपर बार नहीं लगा हुआ यानी दो के ऊपर बार नहीं लगा हुआ है तो उसको घटा देंगे, घटा दिया हमने। और जितने अंकों के ऊपर बार लगा हुआ है, नौ के ऊपर लगा, ए, एक के ऊपर लगा हुआ है तो एक बार हम नौ लिख देंगे। और कितने अंकों के ऊपर नहीं लगा हुआ है, दो के ऊपर नहीं लगा हुआ यानी एक अंक के ऊपर नहीं लगा हुआ है तो एक जीरो बढ़ा देंगे। क्लियर हो गई बात। तो ये कितना हो जाएगा, इक्कीस माइनस दो बराबर उन्नीस बटे नब्बे। क्लियर हो गई बात। अब देखिए जीरो दशमलव दो एक, एक के ऊपर बार लगा हुआ है तो इसकी जो साधारण भिन्न में हमने चेंज किया कितना आया, उन्नीस बटे नब्बे। अब एक और एग्जाम्पल करके देखते हैं तो और ज़्यादा क्लियर होगा। जीरो दशमलव एक छः सात और लगा हुआ है सात के ऊपर बार लगा हुआ है। क्लियर हो गई बात। अब इसको कैसे साधारण भिन्न में चेंज करेंगे, देखिए सब कुछ भूल जाइए, दशमलव भूल जाइए, बार भूल जाइए, सीधा लिखिए एक सौ सड़सठ, लिख दिया एक सौ सड़सठ। अब इसमें वो घटाइए जिसके ऊपर बार नहीं लगा हुआ। बार किस पे नहीं लगा हुआ है, सोलह के ऊपर बार नहीं लगा हुआ तो सोलह को घटा दीजिए। अब बताइए कितने अंकों के ऊपर बार लगा हुआ है, सात के ऊपर बार लगा हुआ है यानी एक अंक के ऊपर बार लगा हुआ है, तो जितने अंकों के ऊपर बार लगा होता है वहां पर हम उसकी जगह लिख देते हैं नौ। ठीक है, नौ लिख दिया। और कितने अंकों के ऊपर नहीं लगा हुआ है, एक दो, दो अंकों के ऊपर बार नहीं लगा हुआ है तो हम यहाँ पर दो जीरो लगा देते हैं। तो एक सौ सड़सठ में जब हम सोलह को घटाएंगे तो आप समझ सकते हैं आएगा एक सौ इक्यावन और नीचे आपका नौ सौ। तो ये आपने देखा जीरो दशमलव एक छः सात, सात के ऊपर बार लगा हुआ है, इसको हमने साधारण भिन्न में जब चेंज किया तो ये आ गया एक सौ इक्यावन बटे नौ सौ। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पर आपने पुनरावृत्त दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में चेंज करना भी सीख लिया। ठीक है, साधारण भिन्न में आपने इसको चेंज कर लिया। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर इससे संबंधित अगर कोई भी डाउट होता है तो आप हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। अब दोस्तों बढ़ते हैं आपके लिए जो हम विशेष प्रश्न लेकर, प्रश्न आपके लिए ये है कि आपको पुनरावृत्त दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में चेंज करना है। वो आपको दे रखा है एक, पाँच, आठ और नौ। यहाँ पर आठ और नौ के ऊपर बार लगा हुआ है और इसको आपको साधारण भिन्न में चेंज करना है। इसके आगे वाले वीडियो में हम भिन्नों से संबंधित जो संक्रियाएं, भिन्नों से संबंधित जो प्रश्न बनते हैं, यानी ऐसे प्रश्न जिसमें भिन्नों का यूज होता है, उसको हम अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं, ताकि ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।